How to invite people, लोगों को कैसे बुलाएं, कैसे इस बात को समझें कि किस तरह से लोगों को बुलाया जा सकता है। अभी प्रॉब्लम क्या है, जितने भी लोग हैं जब अपने उनसे कहते हैं कि ठीक है invite your people, कहते हैं हाँ मैंने कर दिया, रजिस्टर पे पेज लिखते हैं, 25 नाम लिखते हैं। अब अब अजम्पशन शुरू हो जाती हैं, रमेश जी ये तो आते ही नहीं किसी प्रोग्राम में, चाहे कितनी भी कॉल कर लें। अभी कॉल नहीं हुई है, बातचीत चल रही है, क्या कि इसको बुलाऊंगा ये तो आएगा ही नहीं, इसके घर में तो बर्थडे पार्टी है कल, तो आज ये तैयारी में लगा होगा, इसके बेटे का तो एग्जाम है, मतलब सारी अजम्पशंस खुद लगाना शुरू कर देते हैं। सबसे पहले जब आप किसी भी पर्सन को training program, workshop, event, business meet, plan meet या ओपन हाउस seminar किसी में भी invite करते हैं तो invite करने के कुछ मेथड हैं जिनको आपको फॉलो करना होगा। Number one, know your circle to whom you can invite. सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए, आपको वो सर्कल पता होना चाहिए जिसको आप invite करना चाहते हैं, चाहे वो वर्कशॉप के लिए हो, चाहे वो ट्रेनिंग प्रोग्राम के लिए हो, चाहे वो इवेंट के लिए हो, चाहे वो अवार्ड सेरेमनी के लिए हो, चाहे आर्किटेक्ट्स की मीट हो। अभी हम लोग आर्किटेक्ट्स को भी तो invite करते हैं। आप 10 आर्किटेक्ट को फोन करो, 8 आर्किटेक्ट कहेंगे हाँ ठीक है आ रहा हूँ और आएंगे नहीं। क्यों? क्योंकि आपको राइट वर्ड्स नहीं पता, राइट मेथड नहीं पता कि कैसे उसको एग्जीक्यूट करना है। फर्स्ट ऑफ ऑल आपको ये पता होना चाहिए कि आपके वो पर्सन कौन है, who is prospective person. तीन तरह के लोग आपको मिलेंगे जिनको आपको invite करना है। First that is that is hot lead, second warm lead and third. एक बार अपने अपने पेपर पर सभी लिखो, आपके 10 दोस्तों के नाम लिखो, लिखना शुरू करो। मतलब मैं जानता नहीं हूं, मुझे नहीं पता वो सही है या गलत है, आप मुझे बताएंगे वो सही होगा। तो 10 दोस्तों के नाम लिखे हैं आपने। अब मैं इससे इसमें से आपसे बोलूं, इनमें से 3 जो बेकार दोस्त हैं ना उनके नाम काट दो। ये ना साइकोलॉजी है। अभी मैंने कहा ना सबसे घटिया दोस्त है उनका गोला मार दो। एक्चुअल में सबसे घटिया दोस्त नहीं है, ये वो दोस्त है जब बर्थडे की लिस्ट छोटी करनी हो तो कैसे घटाई जाती है। फाइन। अच्छा, जो तीसरे अगले 3 दोस्त निकाले हैं ना, उन पे गोला मत डालना, उन पे स्टार बना दो, स्टार। अगर आपको ऑप्शन दी जाए कि आपको एक टिकट देता हूं मूवी की, बताओ किसके साथ जाओगे, तो बाकी 3 पे ना स्टार मत बनाओ, डैश लगा दो, ऑप्शनल डैश लगा दो। <laughs> अब सबसे बचा लास्ट, बच गया एक बचा होगा ना कोई। अब ना कॉन्सेप्ट समझना, यही 3 लीड होती हैं। इतनी लंबी कहानी गढ़ने से अच्छा ना मैंने आपको 3 शब्दों में बता दिया कि जब आप लिस्ट बनाओ ना तो सबसे पहले वो नाम लिख लो जो 100% आएंगे ही आएंगे। दूसरे हो गए वॉर्म, ये वो लोग हो गए जो उनकी बाद की कैटेगरी के आते हैं, और उसके बाद हो गए आपके कोल्ड लीड, उसमें तो पूरा हिंदुस्तान है। अभी प्रॉब्लम क्या है, लोग जब लोगों को invite करते हैं ना तो शुरुआत में जोश बहुत ज्यादा होता है। क्यों? किसको invite करते हैं? अपने बिल्कुल खासम खास को invite कर लेते हैं। फिर खासम खास से जो थोड़े कम होते हैं जिनको पार्टी में सेकंड ऑप्शन में बुलाते हैं, फिर उनको invite करते हैं, और उसके बाद बिल्कुल शांत हो जाते हैं। जबकि सबसे बड़ा जो नेटवर्क है, सबसे बड़ा जो नेटवर्क, सबसे छोटा नेटवर्क पता है कौन सा है?
हॉट लीड का। सबसे कम नेटवर्क है, चुनिंदा होते हैं, मतलब मेरा तो एक हाथ भी पूरा नहीं भरेगा, ऐसे करके नहीं, ऐसे करके पांच लोग भी नहीं ढूंढ पाऊंगा हॉट लीड में। अभी प्रॉब्लम क्या है, हमें यह पता ही नहीं कि इसको आइडेंटिफाई तुम कैसे करें। आइडेंटिफाई करने का तरीका ये सोच लो कि अगर हमारे यहाँ पार्टी होती तो किस किस को बुलाता। दूसरा, अगर पार्टी पापा जी ने थोड़ी सी बड़ी कर दी, चल दस बीस और बुला ले तो किसको बुलाता। और पार्टी नहीं भंडारा कर दिया, जो आ जाए वो खा जाए। भंडारा भी तो होता है, जो पार्टी करते हैं वो भंडारे भी करते हैं, जो आ जाए वो खा जाए तो किसको बुलाता, फिर वो ओपन कर देते हैं। सबसे ज्यादा जो लीड आपके पास होती है ना, वो यहाँ होती है कोल्ड लीड, जिस पर हम काम ही नहीं करते हैं। कहते हैं यार ये तो हमें जानते ही नहीं है, इनसे तो हम मिले ही नहीं है, इनको तो हमारे बारे में पता ही नहीं है। अब इसको आइडेंटिफाई कैसे करना है, तो सबसे पहले जब कोई भी इवेंट हो, कोई भी वर्कशॉप हो, कोई भी Seminar हो, कोई भी मीटिंग हो, कोई भी क्लोजिंग डील हो, कोई भी बिजनेस प्लान मीट हो, या कोई भी ओपन हाउस Seminar हो, now you have to invite your people. सबसे पहले ग्रुप में अपने उन लोगों को invite करें जो आपके बहुत क्लोज हैं। Is that clear? और वो पांच से सात लोग होते हैं। फिर उसके बाद उनसे रिलेटेड रिलेशन में, फ्रेंड्स में, सर्कल में कम से कम चालीस से पचास ऐसे लोग होते हैं जिनको आप invite कर सकते हैं। और उसके बाद जो बचता है ना, उसके बाद बचता है पावरफुल टूल, हथियार, Sten gun. There are different different type of weapons. Number one revolver, जिसमें पांच टारगेट ही दिए, पांच ही को गोली मारनी है, छह दिए, छह को मारनी है, ठीक है। फिर होते हैं मल्टी रिवॉल्वर्स, घटाघट घटाघट चेंज करते जाओ। और फिर होते हैं स्टेन गन, जहां पर अंधाधुंध गोलियां चलाते हैं। और अंधाधुंध गोली चलाने के लिए आपको किसी को नहीं देखना, आपका Facebook, WhatsApp, LinkedIn, Twitter, Instagram और सोशल मीडिया प्रोफाइल के अलावा पेड सोशल मीडिया प्रोफाइल, जब इसका इस्तेमाल करेंगे तो आप अपने बहुत सारे लोगों को invite कर सकते हैं। अभी मैंने आपको सिर्फ ये प्रोसेस बताया है कि सारे प्रोसेस में लोग मिलते कहां पर। Is that clear? Problem क्या है कि जब हम नेटवर्किंग में या ट्रेनिंग में या Seminar में हम ऑडियंस को देखते हैं ना, तो हमारा साइज घटता चला जाता है, घटता चला जाता है, क्योंकि हमारा माइंडसेट केवल हॉट लोगों पर लगा रहता है कि यही लोग हैं, इन्हीं को बुला सकता हूं। और एक और बात, सबसे कम जो आएंगे वो वो लोग आएंगे जो हॉट लीड में है। इंपॉर्टेंट कॉल कौन सी है? जो आपके पास कॉल्स आएंगी, इनकमिंग कॉल्स जो आएंगी। और इनकमिंग कॉल्स आने के सारे टूल्स मैं आज आपको बताने वाला हूं, जिसका इस्तेमाल करके आप आसानी से लोगों को आइडेंटिफाई कर पाएंगे। हॉट लीड में कौन-कौन आते हैं? नंबर वन, क्लोज फ्रेंड्स। और क्लोज फ्रेंड्स का मतलब ये क्लोज पांच सात लोग ही होंगे लिंक में, यस और नो?
उसके बाद फैमिली पर्सन कितने, और फैमिली में भी कौन कौन से, आपके क्लोज फैमिली पर्सन। और most of the time close family person आपके साथ जाने के लिए तैयार नहीं होते हैं। सोशल क्लोज रिलेशन में कौन आते हैं? आरडब्ल्यू के जो मेंबर्स हैं, बहुत से लोग सोसाइटीज में जाते हैं। कम्युनिटीज, आपकी सोशल कम्युनिटीज कौन कौन सी हैं? तो अब मैं आपसे एक बात कहता हूं, क्लोज फ्रेंड्स में पांच लोगों के नाम लिखे अपने अपनी डायरी में, अपने पेपर पैड पर पांच लोगों के नाम लिखे क्लोज फ्रेंड्स में। एवरीवन। आपके परिवार के पांच सदस्य कौन है, उनका नाम लिखे। क्लोज रिलेटिव्स, अच्छा रिलेटिव्स तो सबके बहुत सारे होते हैं, मतलब अगर शादी होने लग जाए घर में तो टेंशन ये हो जाती है कि हजार लोगों को कैसे बुलाएंगे। अब क्लोज सोशल सर्कल में ना आप लोगों के नाम मत लिखो, सोशल सर्कल के नाम लिखो, एसोसिएशन, क्लब, ऑर्गेनाइजेशंस, सामाजिक संगठन, राजनीतिक संगठन, व्यापारिक संगठन, स्पिरिचुअल संगठन जितने होते हैं। क्लोज रिलेटिव्स में वो आते हैं जो आपकी बात मानते हैं। अब देखिए प्रॉब्लम क्या है, पता क्या है? प्रॉब्लम ये है कि हमारे पास इतने सारे सोशल नेटवर्क है, राइट, हमें ये पता नहीं है कि उसमें से लोगों को invite कैसे करें, चाहे आपके बिजनेस के लिए हो, चाहे आपके प्रोफेशन के लिए हो, चाहे आपके ट्रेनिंग प्रोग्राम के लिए हो, आपकी वर्कशॉप के लिए हो, किस तरह से लोगों को invite करें, इसकी टेक्निक हमें समझनी है। आपको अपना सर्कल समझना है। Is that clear? Warm lead में कौन कौन आए मैंने आपको बताया था। Now cold lead, all unknown person या ऑल वो लोग जिसकी ऑर्गेनाइजेशन को आप जानते हैं लेकिन आप उनसे डायरेक्ट जुड़े हुए नहीं हैं, उनको invite कैसे करना है? How to invite. Number one, make a list on paper. Number one, make a list on paper. Paper पर आप लिस्ट बनाएं कि कौन कौन सी ऑर्गेनाइजेशंस हैं। जब आप कोई सोशल वर्क करते हैं, सोशल कार्यक्रम करते हैं, तो आप ऑर्गेनाइजेशंस के नाम लिखते हैं कि किस किस के अध्यक्ष को बुलाना है। यस और नो? मतलब कई ऑर्गेनाइजेशन के नाम लिखते नहीं लिखते हैं? तो ठीक उस तरह से make a list, hot, warm और cold. Tell them about seminar. How, कैसे invite करें, कैसे बताएंगे उनको? There are different different methods. आप एक अच्छा मैसेज ड्राफ्ट करके भी उस कोर्स की या उस प्रोग्राम की या उस Seminar की इंफॉर्मेशन स्प्रेड ओवर कर सकते हैं। Is that clear? अभी प्रॉब्लम क्या है कि हमें यही नहीं पता उसमें कंटेंट लिखना क्या है। इंपॉर्टेंट वो नहीं है जो आप बोलना चाहते हैं, इंपॉर्टेंट वो है जो सामने वाला व्यक्ति सुनना चाहता है। मैं आपको एक कन्वर्सेशन बताता हूं, वो भी आगे वाला टेक्निक आएगा कि what to do and what not to do and how to invite people, उसके बारे में बात करेंगे। टेल देम अबाउट Seminar. अब वो कैसे पता लगेगा, कैसे बताएंगे Seminar के बारे में? यस, Seminar के इंफॉर्मेटिव क्रिएटिव्स आपको बने हुए मिलते हैं। यस और नो?
और दूसरी बात, आपको एक अपॉर्चुनिटी देते हैं कि उस Seminar की इंफॉर्मेशन के साथ साथ आप अपने प्रोडक्ट या अपने बिजनेस की इंफॉर्मेशन को ऐड करें। और कैसे? अगर कोई क्रिएटिव बना हुआ है तो नीचे हमने एक कॉलम दिया हुआ है जहां पर आपका पर्टिकुलर फोटो, आपका नाम, आपका कॉन्टैक्ट नंबर, जिसको आप invite करना चाहते हैं, वो इंफॉर्मेशन होती है। और tell them about seminar, seminar के बारे में उनको बताएं through call, via WhatsApp, via Facebook, via complete social media platform. और लिस्ट बनाने के बाद एक एक करके जो लोग आपके डायरेक्ट लिंक में हैं उनको कॉल करना शुरू करें। Is that clear? Next, invite them as a special guest. कई बार क्या होता है कि बहुत सारे लोग इस तरह के जिनको आप डायरेक्ट invite नहीं कर सकते, तो invite ऑन योर बिहाफ कि आप आए और मैं आपको हमारे जो स्पीकर ट्रेनर हैं उनसे मिलवाऊंगा, या मैं आपको किसी कंपनी के डायरेक्टर से मिलवाना चाहता हूं। Invite them to have meeting with speaker in seminar. Is that clear? Next, ask them to have at least 100 visiting cards. उनसे ये बोलें कि आप अपने 100 विजिटिंग कार्ड्स के साथ आएं। Why? Everyone want to grow their own business. हर व्यक्ति अपने बिजनेस को जनरेट करना चाहता है। यस और नो? आप में से हर व्यक्ति अपने बिजनेस को जनरेट करना चाहता है और उसका राइट मेथड क्या है? लोगों को ये बताएं कि अपने विजिटिंग कार्ड्स के साथ आएं।